असलाम अलेकुम मेरा नाम चांद नमाब है और आज मैं आपको एक ऐसे आदमी के मारे बताना वाना हूँ जो हमारे मुल्क पाकिस्तान में बिना किसी पासपोर्ट बिना किसी वीजा बॉर्डर के तारों के नीचे से आया है पुलीज के तरह मगेगा कि बजरंगी एक हिनुस्ताने जासूस है लेकिन अब मुझे पता है कि बजरंगी पे बंद हो गये तब वो मेरे पास आया मैंने सब्सक्राइब लेकिन उनहोंने कहा कि इसको देखने में किसी की दिल्चस्पी नहीं लड़की को अपने माबाब से मिलाएगा और सही सलामत अपने मुल्क हिंदुस्तान पहुंच जाएगा तरह है यहाल बजरंगी भाइजान का जब चाइना पूर जाएगी तीन सात पुरानी फिल्म है। कौन देखेंगा पब्लिक बोर जाएगी चाइना में सल्मान भाता है कहने के लिए कि सल्मान खान जाके चाइना में जाके 200 करोड रुपे कमा है मुझे पता है यह अमिर खान की फिर्म दंगल अशीकर सुपरशार से बहुत कम है बहुत क्या बहुत कम है लेकिन 200 करोड एक ऐसी एक्टर की फिर्म जो तीन साल पहले रिलीज हुई थी एक ऐसा इंसान जो चाइना की धर्ती पर उसने movie of the decade and friends आज उसके 14 दिन पर yes friends day 14 बजरंगी भाईजान ने कमा लिये 1.03 million US dollars याने के 6.69 करोज और इसी के साथ बजरंगी भाईजान का चाइना में grand total होता है 30.95 million याने के 201 करोड दो लाक रुपे बहुत लोगों ने ट्विटर पर हुशा जिमानने के लिए पहले ख़बर दे दी लेकिन अभी अभी बजरंगी भाईजान आपने day 14 पे 1.03 million के पार जाता है और इसी के साथ इसका grand total होता है 30.95 million US dollars बजरंगी भाईजान is a movie जिसने चाइना के लोगों का दिल भी जीत लिय आए और आगे बहुत लंबी रेस का गोड़ा है एपिसोड पसंद आए पिस आनों को लाइक कीजिए जितना होसा के इस वीडियो को शेर कीजिए ताकि ये जहां पहुंचना चाहिए वहां पहुंचे और फ्रेंस बजरंगी भाईजान 201.02 करोड इन चाइना इस मियामेर सा I will see you very soon till then as always say stay cool man